एक क्वेश्चन ये भी आता है कि DSA के क्वेश्चंस रेज होंगे, राइट?
हाँ।
तो इससे भी लोग डर जाते हैं बहुत ज़्यादा, ऑल्दो उन्होंने ऑटोमेशन कर रखी होती है, ठीक है, बहुत साल वो एपीआई ऑटोमेशन या वेब ऑटोमेशन सेलेनियम भी जावा कर रहे होते हैं, लेकिन जैसे ही DSA का नाम सुनते हैं डर जाते हैं।
हाँ।
तो ये DSA का जो भूत है उसके बारे में थोड़ा बात करते हैं।
हाँ। देखिए DSA का भूत तो बहुत डरावना है <laughs> बहुतों के लिए, बहुतों के लिए, पर वो क्यों डरावना है वो समझना पड़ेगा।
अच्छा। हाँ। हाँ।
सम, वो डरावना इसलिए है क्योंकि अगेन हमने बेसिक्स पे काम नहीं किया है, हमने सिर्फ चीजें रटी हैं, हमने रूट लेवल पे नहीं काम किया है, तो आप हमेशा स्ट्रगल करोगे।
ओके।
तो मेरा मेरा फोकस ये रहता है कि आपके रूट्स बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। नहीं है तो आप अभी नहीं स्ट्रगल करोगे, बाद में करोगे। तो अच्छा है आज ही स्टार्ट कर लो, रूट को स्ट्रॉन्ग करो, ठीक है। एक तो ये पॉइंट हो गया। अब DSA की बात करते हैं, DSA होता क्या है।
हम्म।
DSA को हम जो समझते हैं, हम ये सब देखिए, मैं जब आपने क्वेश्चन पूछा तो मैं ये समझ रहा हूँ कि आप ये पूछना चाह रहे हैं कि यार कि अगर मान लीजिए किसी को इंटरव्यूज के लिए बैठना है, मांग कंपनीज में बैठना है, तो उसके लिए क्या प्रिपरेशन रिक्वायर्ड होती है, तो और जो आप लर्निंग करोगे उसके लिए क्या वो सिर्फ इंटरव्यूज तक स्पेसिफिक होती है या फिर उसका कुछ यूज भी होता है, है ना।
हम्म हम्म हम्म, राइट।
दो, दोनों पर्सपेक्टिव में बात करते हैं।
हाँ।
देखिए पहली बात, DSA का मतलब सिर्फ डाटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिथम तक नहीं होता, ठीक है।
हाँ,
डाटा स्ट्रक्चर का क्या मतलब है, वो स्ट्रक्चर जिसमें डाटा स्टोर हो सकता है।
ठीक।
एल्गोरिथम्स क्या होते हैं, वो प्री डिफाइंड स्टेप्स, राइट, या बिहेवियर्स जो लोग पहले से ही सेट कर चुके हैं, बस आपको समझना है कि वो काम कैसे करता है, ठीक है।
हाँ, ठीक है।
एल्गोरिथम्स होते हैं, प्री डिफाइंड एल्गोरिथम्स।
हम्म,
जैसे अगर मान लो मुझे सर्च करना है, मेरे पास एक एरे है, मुझे इसमें एक आइटम सर्च करनी है, उसकी कुछ टेक्निक्स होती हैं जो इंडस्ट्री यूज करती है।
हम्म,
आपको कोई नई टेक्निक बनाने के लिए नहीं कह रहा है, लेकिन जो एग्जिस्टिंग टेक्निक्स है वो कैसे काम करती है आपको वो सीखना है।
हम्म,
तो आपको जब तक वो थ्योरी नहीं समझ में आएगा कि अच्छा बाइनरी सर्च क्या होता है, अच्छा लीनियर सर्च क्या होती है, आपको थ्योरी समझ में आएगी, और अगर आपके प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप उसका लॉजिक लिख लोगे सिर्फ थ्योरी के बेस पे।
हम्म,
आपको मैंने ये समझा दिया यार लीनियर सर्च ना ऐसे काम करता है। अब आपको पता है जावा कैसे काम करती है, जावा के कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, आ, मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है, आप अपना कोड लिख लोगे, ठीक है।
हाँ।
तो एक तो ये बात होगी। एल्गोरिथम की डाटा स्ट्रक्चर्स क्या है, लिंक लिस्ट क्या होती है, लिंक लिस्ट डिजाइन करके दिखाओ।
ठीक है।
अब लिंक लिस्ट काम कैसे करती है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, अगर आपको ये ही क्लियर नहीं है तो आप नहीं बना सकते, आप नहीं बना सकते उसे, राइट। तो एक तो ये दो लेयर हो गए।
हाँ
अब लोग सोचते हैं कि क्या बस यही है, क्योंकि डाटा स्ट्रक्चर यहाँ आ गया, एल्गोरिथम यहाँ आ गया।
हाँ हाँ।
इसमें भी ऐसा नहीं है, बहुत सिंपल है। इसमें भी सॉर्टिंग, अगर मैं सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स पे आऊँ, दस सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स है।
हाँ,
रेडिक्स सॉर्ट क्या होता है, काउंटिंग सॉर्ट क्या होता है, शेल सॉर्ट क्या होता है, राइट, क्विक सॉर्ट क्या होता है, बहुत सारे सॉर्टिंग टेक्निक्स आते हैं, राइट।
बहुत कुछ। राइट।
और ऐसे ही आपके डाटा स्ट्रक्चर्स में होते हैं, लिंक लिस्ट क्या होता है, स्टैक क्या होता है, क्यू क्या होता है, ट्री क्या होता है, मैप क्या होता है। अगेन सबको स्ट्रक्चर्स डिफाइन करने होते हैं, राइट। ओके, एक तो एक तो ये पार्ट हो गया।
ठीक है।
अगेन इसके अंदर इसके अंदर मुझे लगता है ये सबको करना चाहिए, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, राइट, क्योंकि इससे आप सिर्फ इंटरव्यू के लिए तैयारी नहीं कर रहे हैं, आप अपने ऊपर काम कर रहे हैं, आप अपने आप को इम्प्रूव कर रहे हैं कोड को समझने के लिए।
हम्म, ओके। ठीक है।
अगर आपके पास, अगर आपने ये सब गो थ्रू कर लिया और खुद ही इंप्लीमेंट मारा इन सब चीजों को, तो आपका दिमाग बहुत खुलेगा।
हम्म,
आपको बहुत, मतलब अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम आएगी, राइट, क्योंकि आपने ये सब देखा हुआ है कि ये सब किस तरह अप्लाई होता है, किस तरह काम होता है, तो आप क्या कर सकते हो, उस प्रॉब्लम को आपको परसीव करने में दिक्कत नहीं होगी, आप उसका सॉल्यूशन सजेस्ट कर पाओगे या उसका सॉल्यूशन सोच पाओगे, राइट।
पाओगे।
और आपके पास जो फियर होगा वो आप लूज आउट करना चालू करोगे, राइट। तो वो भूत इस तरह से उतरेगा प्रैक्टिस करने से और इन डेप्थ जाने पे और रूट पे काम करने से।